उत्तर प्रदेश के मुजफर पूर जनपद में मंगलबार को भारतिय किसान यूनियन के रास्ट्रिय प्रवक्ता राकीश टिकैट ने एक बड़ा एलान किया है। उन्होंने कहा कि 28 जनवरी को नगर मेस्थित राजकिय इंटर कॉलेज के मैदान में किसानों का अनिश्चित कालीन धरना शुरू होगा। इस धरने के माध्यम से किसानों की मांगे जिला प्रशासन के सामने रखी जाएगी। जिला प्रशासन जितनी जल्दी इस मांगो को हल करेगा उतनी ही जल्दी धरना समाप्त होगा वरना ये धरना लगातार चलता रहेगा। जो टिकेट साब के टाइम के लोग हैं दरसल 26 जनवरी को हर्याणा के जिंद में सन्यूक्त किसान मोर्चा की होने वाली महापंचायत को लेकर राकेश टिकेट अपनी तयारियों में जूट गए हैं उनकी माने तो 26 जनवरी को जहां यूपी के 14 जिलों से किसान जिंद में पहुँचेंगे तो वही मुझफर पूर जनपद में भी किसान सभी तहसीलों पर ट्रैक्टर मार्च निकालेंगे साथी राकेश टिकेट ने यह भी ऐलान किया कि 28 जनवरी मुझफर नगर जनपद के राजकिये इंटर कॉलेज में किसानों का धरना शुरू होगा इस धरने में गन्ने का भुगतान, बिजली के दाम, आवारा पशू की समस्या और जमीन अधिगरहन समेत कई मुद्दे उठाए जाएंगे बहुत हाईवे निकल रहे हैं, अपने खास करके मुझे फनगर उन इस शेतर में उनमें बड़ी समस्या है, अंडर पास की समस्या हो, उसकी हाइट बढ़ाने की हो, कहीं कट दुआने की हैं तो सबका समधान एक जगे से होगा, गोर्मेंट कोलीज का फिल्ड, वहीं अधिकारी से बाचीत करते रहेंगे अधिकारी जे एक दिन में समधान करते हैंगे, एक दिन में हो जागा, नहीं तो धर्ना चलागा टीवी हंड्रेड, उत्तर प्रदेश, उत्तराखट, दिल्ली, मंदर दर्शन, बॉलेवर्ट, हिमाचल प्रदेश, हरयाना फैक्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को लाइक करें, सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें